तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त, एक शानदार बिजनेस मॉडल के बारे में। और ये जो कंपनी है दोस्तों ऐसा नहीं है पहली बार हम चर्चा कर रहे हैं, इसको मैंने आपको काफ़ी निचले स्तरों पर रिकमेंड ऑलरेडी कर दिया है। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए पूरे ब्रॉडर मार्केट में हमको करेक्शन देखने को मिल रही है, जहाँ पर अच्छे-अच्छे स्टॉक करेक्ट होते हुए देखने को मिल रहे हैं अच्छे नंबर आने के बावजूद भी। लेकिन इसके स्टॉक प्राइस में दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल भी करेक्शन देखने को नहीं मिल रहा है। रिसेंटली इसके क्वार्टर थ्री के नंबर आए, काफ़ी अच्छे नंबर आए, अनुमान के मुताबिक नंबर आए, लेकिन दोस्तों मार्केट में देखिए इस स्टॉक में बिल्कुल भी हमको प्रेशर देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये कौन सी कंपनी इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं दोस्तों, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर saregama इंडिया की। और इसको दोस्तों आपको मैं ऑलरेडी निचले स्तरों पे ऑलरेडी सजेस्ट कर चुका हूं। तो आज की वीडियो में हम यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स इसके बारे में जानने वाले हैं। और अगर आप इसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो बहुत ही दोस्तों वेल एंड गुड है। ये एक multibagger स्टॉक ऑलरेडी बन चुका है, लेकिन अभी भी दोस्तों इसका पोटेंशियल यहाँ से काफ़ी ज़्यादा ग्रो होने का है। ठीक है, उसके पीछे के रीजंस आपको दोस्तों मैंने इसके बारे में डिटेल बिजनेस मॉडल के बारे में समझाया है। अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जरूर जाके देखिएगा, आपको ए टू जेड कहानी समझ आएगी क्यों यहाँ पर saregama एक जो पूरी डिजिटल वेव को यहाँ पर कंपनी केटर करती हुई नजर आती है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको रिजल्ट दिखाने से पहले कि इंपॉर्टेंट यहाँ पर स्ट्रेंथ मैं आपको बताना चाहूँगा। इंडिया की ओल्डेस्ट म्यूजिक लेबल कंपनी है, 1900 के, अ, सन 1900 से हमको ये देखने को मिलती है। जितने भी पुराने सॉन्ग्स हैं, नाइन्टीज़ के सॉन्ग्स हैं, 2000 के सॉन्ग्स हैं, सब में हमको मतलब ऑलमोस्ट मतलब आप देख सकते हैं दोस्तों एक, एक लाख तीस हज़ार से ज़्यादा सॉन्ग्स का इनका प्रोडक्ट portfolio है जिनके पास इनके राइट्स हैं। तो डेफिनेटली आज की अगर आप बात करें तो जितने भी म्यूजिक स्ट्रीमिंग्स हैं, म्यूजिक स्ट्रीम प्लेटफॉर्म्स हैं, उन पे आपको जितने भी गाने देखने को मिलते हैं उसमें से जितने भी saregama के गाने चलते हैं दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि जो ओल्डेस्ट सॉन्ग्स हैं वो saregama के लेबल के अंडर हमको देखने को मिलते हैं। तो स्ट्रॉन्ग लाइसेंसिंग रिलेशनशिप है इनकी different streaming and social media platform के साथ। अगर मान लीजिए आप इंस्टाग्राम का जो रील है, अगर आप देखिए रील कितनी बनती है दोस्तों आजकल, ठीक है, तो एक गाना उसके पीछे जो चलता है दोस्तों, अगर उस पर saregama का गाना चल रहा है तो उसमें आप समझिए कि जो गाना चल रहा है उसकी वजह से यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट हो रहा है saregama का। एक गाने में आई थिंक इनको 10 पैसा मिलता है। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बोला, अगर आप आई बटन पे जाएंगे मैं आपको लिंक दे दूंगा, वो वीडियो आप जाके देखिए, आपको पूरा बिजनेस मॉडल यहाँ पर समझ में आ जाएगा। और जो इनकी कैपेबिलिटीज़ हैं वो काफ़ी ज़बरदस्त हैं। फिल्म प्रोडक्शन भी इन्होंने लॉन्च कर दिया है यूडली के नाम से। कैरावान की, हालांकि सेल अभी बड़ी है थोड़ी, लेकिन कैरावान का बिजनेस भी दोस्तों इनका अच्छा, अ, चल सकता है फ्यूचर में। तो let's see इस पर इसमें क्या हमको ग्रोथ आती हुई देखने को मिल सकती है। ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है और जो इनका एक जैसे मैंने बोला डिजिटल जो वेव है दोस्तों, उसका यहाँ पर डिजिटल बूम जो है इंडिया का, उसका फ़ायदा saregama को मिलता हुआ देखने को मिल सकता है। ऐप यूसेज लगातार बढ़ रहे हैं, वीडियो म्यूजिक स्ट्रीमिंग लगातार बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। गेमिंग प्लेटफॉर्म्स, चाहे हम बात करें, अ, सॉन्ग्स प्लेटफॉर्म, हमको लगातार यूट्यूब पे आप देखिए लगातार कई गानों पे जो इनका यूट्यूब का चैनल है उस पे देखिए आप कितने एक ही गाने पे कितने मिलियंस व्यू आते हैं। पानी पानी जो सॉन्ग था इन्हीं का गाना था, देखिए उस पे मिलियन आई थिंक 500 मिलियन से ज़्यादा उसको व्यूज़ हैं, तो उसका रेवेन्यू इनको जनरेट होता है। तो मतलब लगातार दोस्तों, और इसी वजह से आप इनकी प्रॉफिटेबिलिटी देखिए क्या गजब की ग्रोथ आती हुई हमको देखने को मिल रही है। और जो डिमांड है, जो कंटेंट है म्यूजिक पे, फिल्म्स पे, गेम्स पे, वेब सीरीज पे, टीवी सीरीज पे, पॉडकास्ट पे लगातार बढ़ता हुआ हमको देखने को मिल रहा है। लगातार यहाँ पर आप देखिए कि डेटा कंज्यूम होता हुआ देखने को मिल रहा है और saregama इसकी वजह से हमको एक ज़बरदस्त कंपनी बनती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। और जैसे हमने बात करी टिप्स भी यहाँ पर दोस्तों एक काफ़ी अच्छी कंपनी है, लेकिन इनका मैनेजमेंट दोस्तों काफ़ी शानदार नजर आता है। विक्रम मेहरा अपने बिजनेस में यहाँ पर काफ़ी बुलिश नजर आते हैं। उन्होंने हाल ही में बोला था कि जो सब्सटेंशियल ग्रोथ है पेड सब्सक्राइबर की इंडिया में वो बढ़ती हुई देखने को मिल सकती है फ्यूचर में। तो अगर सब्सक्रिप्शन मॉडल पे ये जाते हैं दोस्तों, सब्सक्रिप-, सब्सक्राइबर बढ़ते हैं इनके प्लेटफॉर्म पे, saregama या फिर म्यूजिक प्लेटफॉर्म्स पे या फिर गाना ऐप पे, जितने भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे, तो अगेन इनका रेवेन्यू और मल्टीफोल्ड यहाँ से ग्रो होता हुआ हमको देखने को मिलेगा। अब अगर मैं इनकी पार्टनरशिप बताऊं तो म्यूजिक स्ट्रीमिंग पार्टनर्स आप देख सकते हैं स्पॉटिफाई, गाना, सावन, जितने भी नाम आप जानते हैं सबके साथ इनकी लाइसेंसिंग पार्टनरशिप है। Broadcasting partner Star, Sony India, Zee, ठीक है, सारे मतलब रीजनल चैनल्स के जो, अ, पार्टनर्स हैं उनके साथ इनकी पार्टनरशिप है। Video streaming partners Netflix, Prime Video, Sony Liv, Disney Hotstar, Zee five, Alt, Zee, Zee Cinema, Planet Marathi, recently ये पार्टनरशिप इन्होंने की है, तो इनके साथ इनकी पार्टनरशिप है। तो रीजनल लेवल पे दोस्तों इसका भी कंजम्पशन लगातार बढ़ते जा रहा है। टीयर थ्री, टीयर फोर सिटीज़ में जो है ये जो कंजम्पशन है लगातार बढ़ता जा रहा है दोस्तों। यहाँ पर म्यूजिक का अगर हम बात करें, चाहे शादी हो, चाहे समारोह हो, चाहे बर्थडे हो, चाहे कुछ भी हो, गाना चलेगा और गाना चलेगा तो यहाँ पर saregama को इसका बेनिफिट मिलता हुआ हमको देखने को मिलेगा। यूट्यूब के अगर आप गाने अगर आप देखेंगे तो कितने इनके चैनल पे जाके देखिएगा, आपको पता चलेगा इनके व्यूज़ अगर आप देखेंगे तो मिलियन बिलियंस में व्यूज़ है, इसका फ़ायदा इनको देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट्स है वो भी आपको मैं देना चाहूँगा दोस्तों। यहाँ पर देखिए लेटेस्ट अपडेट क्या है, तो रिसेंटली इन्होंने म्यूजिक लाइसेंसिंग जो है यहाँ पर बढ़ाई है अपनी, नेस्ले के साथ, अमेजॉन के साथ, फ़ोन पे, वीवो, हिमालय के साथ यहाँ पर रिसेंटली ये लाइसेंस एग्रीमेंट में आए हैं। डिजिटल कंटेंट, कंटेंट लाइसेंस देखिए, मेरे जीवन साथी, बालाजी टेलीफिल्म लेके पहला पहला प्यार, एंडेमोल, इनके साथ इन्होंने digital content licence, content licences यहाँ पर अभी, अ, साइन किए हैं। चिंगारी एक ग्लोबल म्यूजिक लाइसेंसिंग डील यहाँ पर साइन की है। देखिए, अ, Marathi OTT platform Planet Marathi के साथ इन्होंने एक लाइसेंसिंग डील साइन की है। और जो एक आई थिंक कई सारी दोस्तों नई मूवी जो है विकी कौशल की एक नई मूवी आने वाली, उसके साथ इन्होंने अभी, अ, साइन एक अग्रीमेंट साइन किया है। म्यूजिक राइट्स इन्होंने एक्वायर किए हैं, करण जौहर की एक, अ, मूवी आने वाली है रॉकी रानी की प्रेम कहानी, ठीक है, रणवीर सिंह आलिया भट्ट की, तो उसका म्यूजिक राइट्स इनके पास है, तो उनके गाने अगर हिट होते हैं तो अगेन इनका देखिए कितना फ़ायदा होगा। और रीजनल में भी काफ़ी अच्छा ही एग्रीमेंट्स कर रहे हैं, ठीक है। रीजनल देखिए दोस्तों रीजनल में इनकी जो ग्रोथ है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो रीजनल जो चैनल्स हैं लगातार ग्रो हो रहे हैं। रीजनल आप saregama का रीजनल चैनल देखिए, जो दूसरे रीजनल चैनल्स हैं मराठी, मलयाली, ठीक है, अगर हम तेलुगु, भोजपुरी, गुजराती, हरियाणवी बात करें तो उनके व्यूज़ आप देखिए कितने बढ़ रहे हैं। तो अगेन यहाँ पर भी दोस्तों यहाँ पर इनका एक बेनिफिट होता हुआ नजर आ रहा है। अब नंबर्स आपको मैं बताता हूँ, देखिए नंबर्स कैसे रहे थे। तो देखिए यहाँ पर रेवेन्यू की बात करें तो 12% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है, लेकिन अगर हम बात करते हैं operating income before content charges and income interest and depreciation, तो उसमें देखिए दोस्तों 44% की ग्रोथ है, 33% मार्जिन ग्रोथ है। प्रॉफिट देखिए 38% से ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट की ग्रोथ। तो ये दोस्तों अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त हमको यहाँ पर चीज़ देखने को मिलती है। ईपीएस ग्रोथ आप देखिए क्या गजब की ईपीएस ग्रोथ हमको यहाँ पर देखने को मिली है। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर जो स्टॉक है बिल्कुल भी करेक्ट होता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है। एक गजब के अप ट्रेंड में हमको स्टॉक देखने को मिल रहा है। आप देखिए एक गजब का यहाँ पर जो है ट्रेंड लाइन का सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो मेरे ख्याल से इन्वेस्टेड रहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहाँ पर। और अगर ये ट्रेंड लाइन यहाँ से ब्रेक होता है, 50 डे मूविंग एवरेज का ये जो सपोर्ट है यहाँ से ब्रेक होता है तो ये और नीचे आ सकता है। करीब करीब आपको ये आता हुआ देखने को मिलेगा 4500 के आसपास। तो मेरे ख्याल से 4500 के आसपास भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी इसमें लॉन्ग टर्म के लिए बाय करने की। हालांकि दोस्तों वैल्यूएशंस की बात करें तो वैल्यूएशंस अभी काफ़ी ज़्यादा हैं, 70 के पी पे स्टॉक चल रहा है, लेकिन स्टिल गिरावट नहीं आ रही क्योंकि जो ग्रोथ है वो बहुत ही ज़्यादा है और इसीलिए दोस्तों यहाँ पर वैल्यूएशंस इसके हमको इतने ज़्यादा डी रेट होते हुए देखने को नहीं मिल रहे। लेकिन अगर किसी भी रीजन से इसमें हमको गिरावट आती है तो एक high growth स्टॉक होने के नाते मेरे को लगता है दोस्तों यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी। बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है, शून्य डेट है, तो आप समझिए कि यहाँ पर गजब का मैनेजमेंट है, डेट फ्री कंपनी है, फंडामेंटली काफ़ी अच्छी कंपनी है। कैश फ्लोज आप देखिए दोस्तों, गजब की कैश फ्लो कंपनी जनरेट करती है डेट फ्री कंपनी। तो अगेन यहाँ पर दोस्तों जो सब्सटेंशियल ग्रोथ है वो आती हुई नजर आ सकती है फ्यूचर में। प्रमोटर्स के पास देखिए 57.65% है। रिसेंटली यहाँ पर इक्विटी रेज की थी तो ये डाइल्यूट हो चुके हैं स्टेक, क्यूआईपी हुआ था तो उसका जो सारा माल उठाया गया है वो एफआईएस के द्वारा उठाया गया है, डीआईएस के द्वारा उठाया गया है और पब्लिक के स्टेक यहाँ पर कम हुआ है। तो पब्लिक और जो प्रमोटर्स का पैसा गया है वो गया है यहाँ पर एफआईएस और डीआईएस के पास। तो स्ट्रॉन्ग प्रमोटर होल्डिंग हमको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये स्टॉक दोस्तों मुझे लगता है आपको अपने रडार पे जरूर रखना चाहिए, जब भी इसमें करेक्शन आए तो इसको आपको मौका नहीं चूकना चाहिए। Being a high growth company, जो डिजिटल वेव हमको आती हुई देखने को मिलेगी फ्यूचर में, उसका दोस्तों ये कंटेंडर साबित हो सकता है। और जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर टिप्स भी एक कंपनी, उस पर भी आपकी नज़र होनी चाहिए। तो I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.